हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे स्वेदवह स्रोतस की व्याधि खालित्य के बारे में। दोस्तों, इसे हम मॉडर्न में एलोपेजिया से रिलेट कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम जानते हैं एलोपेजिया के बारे में। तो alopecia is nothing more than the loss of hair and it is a sign rather than a diagnosis. तो मतलब जब भी एबनॉर्मल लॉस होता है हेयर का, उसे हम एलोपेजिया बोलते हैं। इसके कई सारे कॉजेज या इटियोलॉजी हो सकते हैं, जैसे कि टीनिया कैपिटिस, सेकंड है एलोपेजिया एरिएटा, थर्ड है ट्रोमैटिक, फोर्थ है इडियोपैथिक मतलब कि अननोन रीज़न, फिफ्थ है डेवलपमेंटल डिफेक्ट्स एंड सिक्स है हर्पीज जोस्टर वायरस का इन्फेक्शन। तो दोस्तों, यह है एलोपेजिया के causes. Next is alopecia signs and symptoms which is loss of hair. दोस्तों, नेक्स्ट है how to investigate alopecia. तो first is we have to see the complete blood count, second is erythrocytic sedimentation rate, third is liver function test और LFT, fourth is thyroid function test, fifth is blood urea, sixth is hair pluck test and the seventh is scalp biopsy. So this is how we investigate alopecia. तो दोस्तों, यह था एलोपेजिया के बारे में। तो अब हम बात करते हैं आयुर्वेद के खालित्य रोग के बारे में। दोस्तों, इसके पर्याय हैं रूह्य व इंद्रलुप्त। जैसा कि श्लोक में भी लिखा गया है, तद इंद्रलुप्तम खालित्यम रूह्येति च विभाव्यते। और यह श्लोक है माधव निदान पचपनवें अध्याय के का उनतीसवां श्लोक। दोस्तों, अब हम आगे चलते हैं खालित्य रोग का परिचय। तो दोस्तों, क्षुद्र रोगों में इसका वर्णन किया है और इसमें रोग अथवा केश झड़ते हैं, जैसा कि हमने एलोपेजिया में भी देखा था। और दोस्तों, इसके संदर्भ ग्रंथ या रेफरेंस है सुश्रुत संहिता निदान स्थान अध्याय पंद्रह, माधव निदान अध्याय पचपन। दोस्तों, अब हम बात करते हैं खालित्य के निदान की। तो जब हम वात प्रकोपक आहार विहार का सेवन करते हैं और पित्त प्रकोपक आहार विहार का सेवन करते हैं या फिर अत्यधिक व्यायाम कर लेते हैं, तो दोस्तों यह कारण बनता है खालित्य रोग का। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि खालित्य रोग आखिर होता कैसे है। तो on the right hand side हम बात करते हैं इसके संप्राप्ति चक्र के बारे में। तो जब हम यह वात और पित्त प्रकोपक आहार विहार करेंगे या अत्यधिक व्यायाम करेंगे तो उससे भ्राजक पित्त वायु के साथ मिलकर विकृत हो जाता है। दोस्तों, भ्राजक पित्त स्किन में रहता है और उससे रोम या केश झड़ते हैं। उसकी वजह से जो दूषित रक्त है वो कफ से मिश्रित होकर रोम कूपों के मार्ग को अवरुद्ध कर देता है।
और उसके बाद नए रोम उत्पन्न नहीं होते हैं और यही खालित्य या इंद्रलुप्त रोग है। तो दोस्तों, हमने अभी क्या पढ़ा संप्राप्ति चक्र में कि जब हम वात और पित्त प्रकोपक आहार विहार का सेवन करेंगे या अत्यधिक व्यायाम करेंगे तो उससे भ्राजक पित्त वायु के साथ मिलकर विकृत हो जाएगा और उससे रोम या केश झड़ने लगेंगे और उसके बाद जो रक्त दूषित है वो कफ के साथ मिलके रोमकूपों का मार्ग अवरुद्ध कर देता है, जिससे कि नए रोम उत्पन्न ही नहीं होंगे और हमें खालित्य या इंद्रलुप्त रोग हो जाएगा। तो दोस्तों, यह था खालित्य का संप्राप्ति चक्र। अब हम बात करेंगे खालित्य रोग का संप्राप्ति घटक व उनके लक्षण के बारे में। दोस्तों, खालित्य रोग के दोष हैं त्रिदोष, दुष्य है रक्त व त्वक, अधिष्ठान है शिर, शमश्रु व सार्वदेहिक, स्रोतस है स्वेदवह स्रोतस, स्रोतोदुष्टि प्रकार है संग एवं स्वभाव है चिरकारी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं खालित्य के सामान्य लक्षण के बारे में। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि रोम व केशों का झड़ना और उस स्थान पर पुनः रोम व केश की उत्पत्ति ना होना यह खालित्य व्याधि का प्रत्यात्म लक्षण है, यानी कि कार्डिनल सिम्टम है। दोस्तों, यह था खालित्य रोग के बारे में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो please do like, share and subscribe to our channel and let us know in the comments your views on this video. Thank you so much.